नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तों पस्थित हूं दोस्तों आप सभी के लिए कुछ महतोपून जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों आज हम बात करेंगे मुंग फली में छुपा है सेहत का राज इस संबंध में मुंग फली सेहत का खाजाना है से 2.5 गुना तों फलों से 8 गुना अधिक होती है क्या आप जानते हैं कि 100 ग्राम कच्चे मुंगफली में एक लिटर दूध के बराबर प्रोटीन होता है मुंगफली में प्रोटीन की मात्रा 25 प्रतिर्शत से भी अधिक होती है साथ ही मुंगफली पाचन शक्त बढ़ाने में भी कारगर है 250 ग्राम भूनी हुई मुंगफली में जितनी मात्रा में खनीज और विटामिन पाए जाते हैं वो 250 ग्राम मांस से भी प्राप्त नहीं हो सकता है दोस्तों तो आएए आज हम जानते हैं मुंगफली के कुछ विशेश गुणों के बारे में पहला मुंगफली में न्यूट्रियंट्स, मिनरल, एंटि अक्सिडेंट और विटामिन जैसे पदार्थ पाए जाते हैं जो कि स्वास्त के लिए बहुत ही लाप्रत सावित होता है दोस्तो नमबर टू इसमें मोनो इनसैचुरेटेड फैटी एसिड पाए जाते हैं जो कि LDL या खराब कोलेस्ट्रोल को कम करके अच्छे कोलेस्ट्रोल को बढ़ाते हैं मुंगफली में प्रोटीन, चिकनाई और शरकरा पाए जाती है एक अंडे के मुले के बराबर मुंगफलीयों में जितनी प्रोटीन वो उश्मा होती है उतनी दूद वो अंडे से संयुक्त रूप में भी नहीं होती नमबर फोर इसकी प्रोटीन दूद से मिलती जोलती है चिकनाई घी से मिलती है मुंफली के खाने से दूद, बादाम और घी की पूर्ती हो जाती है एक अस्टडी के मुताबिक जिन लोगों के रक्त में ट्राइगलाइसराइड का लेवल अधिक होता है वे अगर मुंफली खाएं तो उनके ब्लड के लिपिड लेवल में ट्राइगलाइसराइड का लेवल तक कम हो जाता है अगर आप सर्दी के मौसम में मुंफली खाएं तो आपका शरीर गर्म रहेगा यह खासी में उपयोगी वा फेफड़े को बल देती है भोजन के बाद यदि 50 या 100 गरा मुंफली प्रती दिन खाई जाए तो सेहत बनती है भोजन पचता है शरीर में खून की कमी पूरी होती है और मोटापा बढ़ता है इसे भोजन के साथ सबजी, खेर, खिचडी आदी में डाल कर नित्य खाना चाहिए मुंफली में तेल का अंस होने से यह वायू की विमारियों को भी नश्ट करती है मुठी भर भूनी हुई मुंफलीया निश्चेही पोशक्ततों की द्रिश्टी से लाबकारी है मुंफली में प्रोटीन, केलोरीज और विटामिन क, ई, तथा बी होते हैं यह अच्छा पोश्वन प्रदान करते हैं मुंफली पाचन शक्ति को बढ़ाती है रूंचिकर होती है लेकिन गरम प्रकृत्वी के वियक्तियों को नमसकार